हाँ जी, नमस्कार किसान भाइयों। और आज हम गेहूं की खेती के बारे में बात कर रहे हैं। गेहूं में बोते टाइम जो है ना, लोग बहुत सारी दवाइयाँ मार लगाते हैं गुल्ली डंडा के बचाव के लिए और मडूसी ना हो उसके लिए, तो बहुत महंगी महंगी दवाई डालते हैं और जामने के बाद भी कुछ स्प्रे करते हैं दवाइयों का, जिससे गेहूं को भी नुकसान होता है। गेहूं बहुत सी जल भी जाती है, ख़त्म हो जाते हैं खेत बहुत सारे। तो उसके लिए हम आपको बहुत सस्ता एक दवाई बताएंगे जिससे लोग जो है ना छुटकारा पा सकते हैं गुल्ली डंडा और मडूसी के। तो किसान भाइयों, कैसे आप जो है ना खरपतवार को ख़त्म कर सकते हैं। गेहूं गेहूं की जो खरपतवार होती है उसको बढ़िया सस्ते ही अपने दाम में आप है ना छुटकारा पा सकते हैं उससे। लोग महंगी महंगी दवाइयाँ मारते हैं, ठीक है। तो वो क्या उसका रिजल्ट भी लिया है हमने, एक किसान है हमारे साथ में, तो हम उनसे बात कराते हैं आपकी। ये खेत जो आप देख रहे हैं उन्हीं का ही गेहूं का खेत है और आगे आपको जिसमें दवाई नहीं डाली है खरपतवार की वो भी खेत दिखाएंगे उसका और इसका क्या रिजल्ट है, क्योंकि इसमें तो बिल्कुल खरपतवार जो है, जो मडूसी है इस खेत में बहुत ज़्यादा होती थी। तो हम उन्हीं से बात कराते हैं, अपना व्यू आपको बताएंगे क्या क्या रहा है। तो लो भाई सोहन भाई साहब बात करिए आप, ठीक है, बताइए किसान भाइयों को।
हेलो नमस्कार सभी किसान भाइयों को। और मैं सोहनलाल गांव उमरपुर से, जो गेहूं की मैंने तीन एकड़ गेहूं के बोए हुए हैं, तो मैंने एक एकड़ में जो अपना एक्सपेरिमेंट करके देखा है, क्योंकि ये जो खरपतवार के लिए, क्योंकि मैं काफ़ी परेशान हो चुका था खरपतवार से, तो महंगी दवाई काफ़ी पड़ती है जो प्री में मारते हैं हम खरपतवार के लिए। जो अब की आती है वो भी तेईस चौबीस रुपये के करीब पड़ती है। और बाद अगर जो बाद में मारते हैं तो हमारे गेहूं को काफ़ी नुकसान होता है। जैसे सगुन मारते हैं या पानी में संकोर आती है, एक संकोर को गिरते हैं और गेहूं को भी फूक देती है।
आपके एरिया में सोहन भाई, आपके एरिया में सबसे ज़्यादा कौन सी दवाई यूज करते हैं लोग?
हमारे एरिया में जैसे प्री में तो मान ले अब कीड़ा है, अब कीड़ा को यूज करते हैं स्टार्टिंग में।
कितना खर्चा आता है इसमें?
चौबीस सौ रुपये, तकरीबन चौबीस सौ रुपये की दवाई एक एकड़ के लिए चौबीस सौ रुपये की आती है।
एक एकड़ का।
और जो बाद में करते हैं, जो मंडूसी काफ़ी खरपतवार होता है, तो उसके लिए लोग हम करते हैं, ये सगुन होती है, इसमें मारते हैं।
हाँ हाँ।
सगुन भी आठ सौ नौ सौ रुपये की दवाई पड़ती है, लेकिन उससे क्या काफ़ी नुकसान हो जाता है हमारा, क्योंकि गेहूँ कई बार हमारी गेहूं की फसल सारी नष्ट हो जाती है, ठीक है। और ए सी एम नाइन है तो फिर भी मंडूसी नहीं मरती, गेहूं मर जाती है, फसल ख़त्म हो जाती है, लेकिन खरपतवार फिर भी ख़त्म नहीं हो पाता है।
तो आपने दो एकड़ में क्या क्या किया, एक्सपेरिमेंट क्या लिया है वो बताइए किसान।
तो मैंने एक एक्सपेरिमेंट करके देखा कि मैंने एक एकड़ में तो ऐसे ही गेहूं बो दिया है, और एक एक एकड़ में मैंने गेहूं बोने के तुरंत अगले दिन यानी कि तीन दिन के अंदर अंदर एक अपनी जो संकोर होती है दवाई, संकोर सौ ग्राम का स्प्रे डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में मतलब कि अगले दिन स्प्रे मारा मैंने और उसके बाद हाँ, मेरी गेहूं का जर्मिनेशन भी अच्छा हुआ, कोई दिक्कत नहीं आई। और खरपतवार का नाम और निशान कुछ नहीं, कोई भी खरपतवार नहीं जमा।
खाली संकोर ही किया?
संकोर मारी मैंने खरपतवार के लिए, और जो चौड़ी पत्ती के लिए मैंने एक लीटर पेंडा मिथाइल, पेंडा मिथाइल का स्प्रे साथ में घोल बना के किया, तो उसमें मेरा ना तो कोई चौड़ी पत्ती का खरपतवार उगा हुआ है और ना ही और ना तो कोई चौड़ी पत्ती का खरपतवार हुआ है और ना ही मेरा मंडूसी, बिल्कुल भी गेहूँ साफ सुथरी है, कोई दिक्कत नहीं है।
देख रहे हैं।
और एक खेत मैंने ऐसा है जिसमें मैंने कोई दवाई नहीं मारी, खाली पानी पे संकोर गिरी थी, फिर भी उसमें मंडूसी रह गई है कहीं कहीं पर। तो आपको वो भी खेत दिखाते हैं हम जिसमें मेरा
इसमें मतलब कितना खर्चा आया आपका? जैसे अवकीरा में ज़्यादा खर्चा आता है।
अवकीरा का तो चौबीस सौ रुपये का दवाई आती है, और इसमें मेरा दो सौ रुपये की सिंकोर और साढ़े चार सौ रुपये, साढ़े चार सौ, पाँच सौ रुपये की पेंडा मिथाइल, यानी कि तकरीबन सात सौ रुपये का खर्चा आया। और जो हिसाब लगा के देखे तो सात सत्रह सौ रुपये की बचत होती है। वही सेम रिजल्ट जो अवकीरा वाला रिजल्ट है, बिल्कुल सेम सेम रिजल्ट है, कोई भी खरपतवार नहीं है।
हाँ वही सेम रिजल्ट है।
और साथ में अवकीरा वाला खेत भी हमारे पास, उसमें भी देख लेना, दिखाता हूँ आपको।
हाँ कीरा वाला इधर है, ये ये दिखाएंगे।
अवकीरा वाला मैं भी देखो कोई दिक्कत नहीं है, पर लेकिन वो चौबीस सौ रुपये की है और ये कुल सात सौ रुपये की पड़ेगी। दो सौ रुपये की आपको संकोर सस्ता टिकाऊ और किसी, किसी भी कंपनी की संकोर ले लिए, मैं नहीं कहता बाहर की लेनी है, सिंजेंटा की लेनी है, किसी भी कंपनी की संकोर हो, ठीक है। सौ ग्राम, सौ ग्राम का डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में और एक लीटर पेंडा मिथाइल।
जी जी तो अब ये वो खेत दिखाते हैं जिसमें स्प्रे नहीं किया है, किसी भी किसी भी किट उसका केमिकल का स्प्रे नहीं हुआ है, खरपतवार नाशक का स्प्रे नहीं किया है, वो दिखाते हैं खेत है ना।
हाँ।
चलो चलो आगे दिखाते हैं, वो आगे है ना खेत।
आजा।
और ये खेत है जिसमें इनका दूसरा खेत है जिसमें खरपतवार नाशक दव, कोई भी दवाई नहीं लगाई गई है। इसमें देखिए,
सिर्फ पानी पे संकोर गिरी थी
अच्छा हाँ पा, पानी पे बाद में इन्होंने संकोर डाली है, ठीक है।
उसने मेरे गेहूं को भी काफ़ी गेहूं को भी
और गेहूं जो है काफ़ी फूंक भी देती है वो, बाद में अगर डालते हैं एक बार को ग्रोथ रोक देती है। तो इसमें हम मडुसी दिखाते हैं आपको,
ये देखो,
ये देखिए कितना जो है इसमें भी।
ये देखो अभी छोटे छोटे खरपतवार,
और जो वो खेत हम दिखा रहे थे उसमें बहुत ज़्यादा उसमें होती थी, लेकिन वो रिजल्ट लेने के बाद में अब की बार उसमें नहीं है।
ये देखो छोटी छोटी,
और ये देखिए इसमें जो है ना मतलब खरपतवार बहुत ज़्यादा है, मनुष्य का इफ़ेक्ट जो है बहुत ज़्यादा है इसमें।
ये देखो छोटी छोटी काफ़ी जामी हुई है और उग रही है।
तो किसान भाई जो है ना महंगी दवाई को छोड़कर, ठीक है, ये फार्मूला अपना सकते हैं, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है इसके, ठीक है ना। एक बार और बता देते हैं तो सोहन भाई एक बार और बताइए किसानों को क्या कितना कितना मात्रा में लेनी है।
मात्रा तो यही है अपना सौ ग्राम संकोर और एक लीटर पेंडा मिथाइल। दो सौ रुपये की संकोर पड़ेगी। अपने एरिया के हिसाब से यार दो सौ की भी सवा दो सौ रुपये की तकरीबन ऐसे पड़ती है। और अपना ये चार सौ से पाँच सौ रुपये की एक लीटर पेंडा मिथाइल पड़ेगी। तो छः सौ सात सौ रुपये का खर्चा है और आपको चौबीस सौ रुपये की जब की रहती है उससे भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। और इस ये खेत है, इसमें मैंने कोई स्प्रे नहीं मारा, ना संकोर का मारा था स्टार्टिंग में, ना ही पेन अपना अवकीरा का। लेकिन बाद में मैंने पानी में इसमें संकोर गिरी थी, लेकिन संकोर ने इसमें सत्तर अस्सी परसेंट मंडूसी ख़त्म तो करी पे, लेकिन कई जगह मेरी गेहूं को भी काफ़ी नुकसान हुआ, गेहूं भी फूकी हुई है, ठीक है। और देखो अभी काफ़ी खरपतवार खड़ा है इस खेत में, लेकिन जिस खेत में मैंने अपना संकोर का प्री में स्प्रे मारा पहले ही तीन दिन के अंदर अंदर, उसमें बिल्कुल भी मंडूसी नहीं है, बिल्कुल भी नाम निशान नहीं है। तो मैं एक सभी किसान भाइयों को ये कहना चाहता हूँ कि आप महंगाई महंगी दवाई के चक्कर में ना पड़कर अपना सस्ता और टिकाऊ, और जो काफ़ी मैंने रिजल्ट देखा हुआ है खुद, और ये अभी जो मैंने देखिए आज एक हफ्ते हुए खेत बोया है पचहत्तर गेहूं का, तो मैंने इसमें सब्जी ली थी बीच में अभी, तो अभी गेहूं बोई मैंने इसमें चौबीस दिसंबर को गेहूं बोई है, तो इसमें भी मैंने यही काम किया, इसमें भी काफ़ी काफ़ी खरपतवार होता है, तो इसमें भी मैंने पहले एक पैकेट संकोर दो सौ ग्राम और एक लीटर पेंटामिथाइल का स्प्रे मारा है, तो जिससे कि इसमें खरपतवार ना उगे। अगर जो खरपतवार एक बार उग जाता है तो फिर बाद में हम काफ़ी महंगी महंगी दवाइयाँ मारते हैं, मारने के बाद फिर भी खरपतवार तो ख़त्म नहीं होता, लेकिन हमारी गेहूं की फसल ज़रूर ख़राब हो जाती है। तो इसी से आज इसी करके मैं सभी किसान भाइयों को कहना चाहता हूं कि आप जो ये तरीका एक बार ज़्यादा नहीं एक एकड़ में करके देखे, रिजल्ट देखे खुद, जो मैंने खुद देखा हुआ है, आगे से मैं बिल्कुल हर अपने जितने भी गेहूं बोऊंगा अगले साल से सारे सारे खेतों में करके देखूंगा, और आप भी एक बार ज़रूर करके देखें, और आपको सस्ता बिल्कुल अच्छा तरीका है।
तो सभी से अनुरोध है कि भाई जो इस वीडियो को अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पे जो देख रहे हैं लोग लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपको सभी को धन्यवाद।